टेलीविजन के जाने माने अभिनेता पार्थ समथान इस समय एकता कपूर के शो कसौटी जिंदगी की में अनुराग के रोल में नजर आ रहे हैं, लेकिन खबरों के मुताबिक पार्थ ने यह शो छोड़ने का फैसला ले लिया है। वहीं पार्थ के बाद एरिका, करण पटेल और साहिल आनंद भी शो को अलविदा कहने का मन बना चुके हैं। इन सब के चलते मेकर्स ने शो को बंद करने का फैसला ले लिया है। पार्थ के शो छोड़ देने से उनके फैंस थोड़ा दुखी हो गए, मगर हम पार्थ के फैंस के लिए एक खुशखबरी लेकर आए हैं। दरअसल पार्थ समथान के हाथ एक बॉलीवुड का बड़ा प्रोजेक्ट लग गया है और वह जल्द ही बड़े पर्दे पर आने की तैयारी कर रहे हैं। खबरों की माने तो पार्थ समथान को Sanjay Leela भंसाली की फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी में आलिया भट्ट के अपोजिट एक अहम किरदार के लिए फाइनल कर लिया गया है। पार्थ ने अपना पहला बॉलीवुड प्रोजेक्ट साइन कर लिया है। अपने पहले बिग बैनर के बॉलीवुड प्रोजेक्ट को लेकर पार्थ काफ़ी एक्साइटेड हैं। आपको बता दें, फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी हुसैन जैदी की किताब माफिया क्वींस ऑफ मुंबई पर आधारित है। किताब के मुताबिक गंगूबाई काठियावाड़ी का असली नाम गंगा हरजीवन दास था और वह गुजरात के एक समृद्ध परिवार से ताल्लुक रखती थी। गंगूबाई के पति ने उन्हें 500 रुपए में वेश्यालय में बेच दिया था। बाद में कुख्यात अपराधी गंगूबाई के ग्राहक बन गए। गंगूबाई मुंबई के कमाठीपुरा इलाके में कोठा चलाती है और साठ के दशक में मुंबई माफिया का बड़ा नाम थी और उन्होंने सेक्स वर्कर्स और अनाथ बच्चों की भलाई के लिए ढेर सारे काम किए थे। इस बिग बजट और बड़ी फिल्म का हिस्सा बनकर पार्थ काफ़ी खुश हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक पार्थ 3 अक्टूबर को कसौटी के आखिरी एपिसोड की शूटिंग करेंगे। इस शो में वो एरिका के अपोजिट नजर आए थे। सीरियल की शुरुआत काफ़ी धमाकेदार हुई थी। शो में कई बड़े ट्विस्ट भी आए, लेकिन फिर ये शो फैंस को लगातार एंटरटेन करने में नाकामयाब रहा और इसकी टीआरपी भी लगातार गिरती जा रही थी। वहीं पार्थ समथान की बात करें, कैसी ये यारियां में मणिक मल्होत्रा का किरदार निभाकर पार्थ काफ़ी फेमस हुए थे। इसके अलावा वो जल्द ही अपना डिजिटल डेब्यू भी करने जा रहे हैं। पार्थ जल्द ही अल्ट बालाजी की वेब सीरीज मैं हीरो बोल रहा हूँ में दिखेंगे। और भी ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें gajab khabre.